narendra modi की सरकार और कांग्रेस की सरकार में यही फर्क है कि कांग्रेस ने भीमराव अंबेडकर को नहीं सम्मानित किया। कांग्रेस की सरकार ने पटेल साहब लौह पुरुष को नहीं सम्मानित किया। अगर उसको सम्मानित भी किया तो मोदी की सरकार ने की।
समाज को आगे बढ़ाने में उनका जो रोल है, पिछड़ा को, वंचितों को, वो बहुत बड़ा रोल है, तो हम लोग इसका स्वागत करते हैं।
तो Bharat Ratna सांकेतिक लगेगा माननीय प्रधानमंत्री जी।
देश के ऐसे जो बड़े महानायक हैं उनको पहली बार Bharat Ratna या पद्म पुरस्कार जैसी चीजें मिल रही हैं। बड़े महानायक हैं उनको पहली बार Bharat Ratna या पद्म पुरस्कार जैसी चीजें मिल रही हैं।
सर्वप्रथम मैं तो केंद्र सरकार को बिहार की जनता और देश के वंचितों की ओर से मैं इसके लिए धन्यवाद देता हूं, कोटिशः धन्यवाद देता हूं। karpoori thakur, मेरा सौभाग्य रहा कि karpoori thakur एक समाजवादी नेता थे। मेरे गांव के एक बड़े समाजवादी नेता थे कपिल देव बाबू, जो दोनों साथ काम करते थे। मैंने कर्पूरी जी को नजदीक से जानने का काम किया है। कर्पूरी जी एक सामाजिक समरसता के प्रतीक थे। narendra modi ने कर्पूरी जी को सम्मानित किया है। narendra modi की सरकार और कांग्रेस की सरकार में यही फर्क है कि कांग्रेस ने पटेल साहब लौह पुरुष को नहीं सम्मानित किया। अगर उसको सम्मानित भी किया तो मोदी की सरकार ने की, पटेल को सम्मानित किया, अंबेडकर को सम्मानित किया, कर्पूरी जी को सम्मानित किया।
Karpoori thakur जी का जो पूरा इतिहास है, जो पूरा कारनामा है और जो पूरा काम है भारतीय समाज के लिए और बिहार के समाज के लिए, वो बहुत बड़ा है। पिछड़े, अति पिछड़ों, दलितों की आवाज़, सांप्रदायिक सौहार्द के लिए जो उन्होंने काम किया, जब वो यहाँ के मुख्यमंत्री थे और जो फार्मूला दिया, इवन आरक्षण का जो फार्मूला उनका है, बड़ा कारगर रहा। जब हम लोग मंडल कमीशन के सपोर्ट पे खड़े थे जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में, मैं छात्र संघ में था, तो उस वक्त भी कर्पूरी फार्मूले की बात होती थी। समाज को आगे बढ़ाने में उनका जो रोल है, पिछड़ा को, वंचितों को, वो बहुत बड़ा रोल है, तो हम लोग इसका स्वागत करते हैं।
बेहद स्वागत योग्य कदम है, लेकिन इसकी पृष्ठभूमि जानिए। लालू जी के वैचारिक गुरु थे, नीतीश जी उनके सानिध्य में थे, और मुझे तो स्मरण है प्रधानमंत्री जी के समक्ष दो ढाई साल पूर्व हमारे तेजस्वी जी ने पुरजोर तरीके से इस मांग को की थी। तो ये जो एक धर्मांधता का तमाशा कर रहे थे, उसमें उनको लगा कि सामाजिक न्याय की धारा उस पर भारी है।
तो ये फैसला मैं समझता हूं जैसे भी लिया गया, उन्हें पता है कि वो प्रोजेक्ट जो उन्होंने सोचा कि उससे काम चल जाएगा 22 जनवरी वाला, वो बहुजन धारा के समक्ष झुक गई। अब उन इतना ही आग्रह है प्रधानमंत्री जी से कि हमने जातिगत जनगणना करवाई, फिर आरक्षण का दायरा बढ़वाया, इसे नौवीं सूची में शामिल करके वो सही श्रद्धांजलि होगी, नहीं तो Bharat Ratna सांकेतिक लगेगा माननीय प्रधानमंत्री जी।
गरीबों के, शोषितों के गौरव, अपनी सादगी, सुचिता और ईमानदारी के लिए प्रतिमान बन चुके जननायक karpoori thakur को यह सम्मान आदरणीय प्रधानमंत्री narendra modi जी ने देकर उस श्रृंखला में एक और इतिहास में कीर्तिमान स्थापित किया है कि 2014 के बाद देश के ऐसे जो बड़े महानायक हैं उनको पहली बार Bharat Ratna या पद्म पुरस्कार जैसी चीजें मिल रही हैं। karpoori thakur उसी श्रेणी में, उन्हीं महानायकों में से इस देश के, सिर्फ बिहार के नहीं, पिछड़ों शोषितों के बड़े जननायक थे। उनका व्यक्तित्व इतना बड़ा था कि दो-दो बार मुख्यमंत्री रहने, एक बार उपमुख्यमंत्री रहने और एक बार छोड़कर कभी वो चुनाव नहीं हारे आजाद भारत में।